आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
The question is write down four main characters of Platyhelminthes, give two examples. तो हमें यहाँ पर बताना है Platyhelminthes के चार मेन कैरेक्टर्स एंड दो एग्जाम्पल्स देने हैं। सो गाइज हमें पता है Platyhelminthes हमारा किस किंगडम से बिलोंग करता है? एनिमेलिया। सो एनिमेलिया किंगडम से Platyhelminthes बिलोंग करता है हमारा। सो, हम इसके Platyhelminthes को हम ब्रेक करके देखते हैं, इसके वर्ड से ही हमें क्लियर होगा कि इसका मेन कैरेक्टर क्या है। सो गाइज प्लेटी मतलब फ्लैट एंड हेलमिन्थ्स मतलब वॉर्म्स। सो Platyhelminthes को हम फ्लैट वॉर्म्स भी बोलते हैं, इसका नाम ही हमें बता रहे हैं ये फ्लैट वॉर्म्स है। सो इसका मेन कैरेक्टर क्या हुआ कि इसके अंदर जो वॉर्म्स आते हैं वो फ्लैट होते हैं। सो, आगे हम इसके फीचर्स देखते हैं, हमारे पास क्या-क्या फीचर्स हैं। पहला है कि ये बायलेटरली सिमेट्रिकल है। सो गाइस बायलेटरली सिमेट्रिकल का मतलब क्या होता है कि अगर हम उसको एक प्लेन, एक प्लेन लेकर अगर हम उसको कट करें दो हाफ्स में, तो लेफ्ट एंड राइट हाफ्स हमारे पास आएंगे और उनके पास दोनों के पास सेम बॉडी डिजाइन होगा, कुछ भी डिफरेंट नहीं होगा, identical left and right halves हमारे पास आ जाएंगे। सो ये बायलेटरली सिमेट्रिकल होते हैं, that is the left and right halves of the body have the same body design. Second point हमारे पास आ जाएगा, इनके पास बहुत थिन बॉडी होती है, बहुत पतली बॉडी होती है इनके पास, मतलब एक लीफ जैसी बॉडी है। लीफ या रिबन आपने देखा होगा, रिबन या कोई पत्ती की तरह इनके पास बॉडी होती है इनकी। So they are very thin and they have leaf like, मतलब जैसे एक पत्ता होता है बिल्कुल इनकी बॉडी बिल्कुल वैसे होती है। या रिबन हम अगर देखें तो रिबन हमारा कुछ ऐसे होता है, तो रिबन की तरह इनकी बॉडी होती है। नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास आएगा कि ये ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल्स हैं। सो गाइस ट्रिप्लोब्लास्टिक का मतलब क्या होता है कि इनके जितने भी टिश्यूज हैं वो तीन जर्मना-, जर्माइनल लेयर्स से निकलते हैं। एंड वो तीन लेयर्स कौन सी है हमारे पास? Ectoderm, mesoderm and endoderm. So they are triploblastic, they are bilaterally symmetrical, they have thin body. And triploblastic का मतलब मैंने आपको बताया कि तीन लेयर्स से इनकी वो निकल रही है, इनके जो टिश्यूज निकल रहे हैं, एंड वो तीन लेयर्स कौन सी हैं? Outer ectoderm, middle mesoderm and inner endoderm. आगे अगर हम देखें तो इनके पास जो डाइजेस्टिव कैविटी है, इनकी डाइजेस्टिव कैविटी मतलब इनका जो डाइजेशन का प्रोसेस है पूरा, डाइजेशन के ऑर्गन्स हैं, उस पूरी कैविटी के अंदर एक सिंगल ओपनिंग है, मतलब एनस एब्सेंट है। सो गाइज हमें पता है कि हमें डाइजेस्टिव कैविटी के अंदर दो ओपनिंग्स की जरूरत होती है, एक हमारा माउथ होता है एंड दूसरी ओपनिंग हमारी एनस होती है। माउथ करता है इंजेशन, इंजेशन मतलब वो खाना अंदर लेता है, एंड एनस से हमारा इजेशन होता है, इजेशन मतलब हमारा खाना बाहर निकलता है। तो इसके अंदर डाइजेस्टिव कैविटी के पास बस एक सिंगल ओपनिंग होती है एंड वो सिंगल ओपनिंग होती है उसके पास माउथ की, इसका मतलब उसके पास एनस प्रेजेंट नहीं होता। सो, इसके पास हम, हम इसके एग्जाम्पल्स देखते हैं। हमसे क्वेश्चन में पूछा था चार मेन कैरेक्टर्स Platyhelminthes के, Platyhelminthes मतलब फ्लैट वॉर्म्स और उसके दो एग्जाम्पल। सो मैं आपको एग्जाम्पल के साथ इसको और क्लियर करती हूँ। एग्जाम्पल है हमारे पास प्लेनेरिया एंड फेसियोला।
आप डायग्राम में देख सकते हैं प्लेनिया प्लेनिया प्लेनेरिया एंड फेसियोला को। सो प्लेनेरिया एंड फेसियोला को अगर हम डिवाइड करें सो अगर हमने इसको कट करा तो आप देख सकते हैं कि इसका लेफ़्ट एंड राइट हाफ़ बिल्कुल सेम बॉडी डिज़ाइन के साथ हमें मिलेगा। सेम is with Fasciola अगर हम इसको कट करें सपोज़ हमने इसको बीच से बिल्कुल कट करा सो यहाँ कट करने के बाद हमें बिल्कुल सेम लेफ़्ट एंड राइट मिल रहा है। सो ये प्रूव करता है कि ये बायलेटरली सिमेट्रिकल है एंड इसके अंदर एक ही ओपनिंग दिख रही होगी आपको गाइज़ ये ओपनिंग है इसके अंदर एंड ये इसकी आईज है एंड ये ओपनिंग है। ओपनिंग से क्या होता है इसका कि ये सिर्फ़ खाना इंजेस्ट कर पाता है। एंड ये ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल है एंड आप इसकी बॉडी देख सकते हैं लीफ लाइक बहुत थिन बॉडी होती है इनके पास रिबन लाइक सो एग्जाम्पल्स हो गए हमारे पास प्लेनेरिया एंड फेसियोला और चार पॉइंट्स जो बताए मैंने आपको, वो इसके हमारे मेन कैरेक्टर्स हो गए Platyhelminthes के। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।